So hi guys, Vivek this side and watching Educative VK. चलो आज का हम लोग का टॉपिक है यार, क्या टॉपिक है? फिजिकल वेरिफिकेशन। बहुत बच्चों का कन्फ्यूज़न है, जो बच्चे फ्रीज कर चुके हैं, जिन्होंने कॉलेज ऑप्ट कर दिया है, जो समझ चुके हैं कि मुझे कॉलेज मिल चुका है, बट आगे भैया क्या करना है, wbjee ने ऐसा कुछ बताया ही नहीं है, तो उसके रिगार्डिंग आज इस वीडियो में बात करेंगे। मैं यार wbjee के counselling के रिगार्डिंग हर एक पार्ट को टच कर रहा हूँ, हर एक पार्ट पे वीडियो है। तुम्हें किसी भी पार्ट को अगर कन्फ्यूजन है, चाहे वो अपग्रेडेशन से लेकर हो, कुछ भी लेकर हो, तुम एक बार वीडियो देखो, मैंने सब पे वीडियो बना चुका है, ठीक है। और भी है कुछ जो कवर करूंगा अभी आने वाले टाइम में कवर होता ही जाएगा। थर्ड राउंड तक मैं आपके साथ हूँ यार, कोई टेंशन की बात नहीं है। जब तक counselling चलेगा मेरा वीडियो आता ही रहेगा। आपको बस क्या करना है, आपको सब्सक्राइब कर देना चैनल को, याद से बेल आइकन को प्रेस कर देना है। और अच्छा लगता है लाइक किया करो, लाइक करते नहीं हो लाइक किया करो, शेयर करो, जो कि सबको ही पता चले जिसको पता नहीं है अभी। Because यार इस बार लॉकडाउन के चक्कर में बहुत कोई इन्फॉर्मेशन अच्छा से नहीं मिल पा रहा है, तो मेरा कोशिश यही है कि सबको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन देने का, बट लिटिल बिट अगर कुछ मिस्टेक हो जाता है तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। ऐसा मिस्टेक मैं करता नहीं हूँ, और होता भी है तो मैं क्लियरली बोल देता हूँ यार मुझे ये गलती हो चुका है, और मैं वो पोस्ट भी डाल देता हूँ, ठीक है। जो पहले हो चुका है मैंने क्लियर कर दिया है वो फाइव सिक्स वाला, ठीक है ना। चलो आज बात करेंगे फिजिकल वेरिफिकेशन के ऊपर कि भैया फिजिकल वेरिफिकेशन कब कराने जाना है। तो कुछ बातें थोड़ा ध्यान में रखनी चाहिए कि wbjee जो पहले होता था हम लोग का counselling, मीन्स पिछले वाले साल में, उस समय wbjee counselling कैसे कराता था। जब आपका जो लेटर आता है ना अभी, जब आप फ़ी पे करते हो तो एक लेटर मिलता है। सो अपग्रेडेशन वालों को तो चलो वो वेट करना, आपको अपग्रेड कॉलेज मिलेगा, सही है। बट जिसका कॉलेज फ्रीज हो चुका है उनके नीचे में लिखा रहता था नोट करके कि you have the time of this date, means sixteen to twenty for the admission, so go to your means allotted institute for the required admission for the further process for physical verification. लिख देता है कि सिक्सटीन से ट्वेंटी तक या इतना से इतना तक में आपको चल जाना है, ठीक है। बट इस बार क्या हुआ है, किसी भी लेटर में ऐसा लिखा ही नहीं है कि आपको कब जाना है। फ्रीज वालों को भी नहीं पता चल रहा होगा कब तक जाना है, इसलिए वो परेशान है कि भैया डेट वगैरह कुछ बारे में पता नहीं है। कुछ एक बात देख लेते हैं। चलो एक फ्लो चार्ट आपको बगल में दिख रहा होगा यार, ये फ्लो चार्ट, ये ऑफिशियल फ्लो चार्ट है, ठीक है। मैंने बोल रहा हूँ इसलिए मैं ऑफिशियल दिखा देता हूँ पहले, तभी बोलता हूँ, नहीं तो फिर आपको डाउट लग जाएगा। मैं नहीं चाहता कि आपको कुछ डाउट रहे। तो फिजिकल वेरी जब आप देखोगे तो वहाँ पे देखो फ्लो चार्ट में लास्ट में जब अपग्रेड वाला में जब देख रहे होगे तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि रिपोर्ट टू इंस्टीट्यूट वगैरह, है ना, कॉन्टैक्ट टू कॉलेज लिखा हुआ है, ये सब लिखा हुआ है लास्ट में देखो। अगर अपग्रेड करना है अपग्रेड और फ्रीज, और नीचे में कॉन्टैक्ट टू कॉलेज उसी राउंड में। तो कहने का मतलब क्या है, हर जगह आपको यही मिलेगा। उस फ्लो चार्ट में वही देखा है, wbjee ने भी यही कहा है। और मैं खुद एक्सपीरियंस मैंने बात किया है, जो बच्चे एडमिशन कराए हैं उनसे, तब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो करना क्या है आपको, तो यहाँ आपको डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड आपको दिख रहा होगा बगल में, ये भी मैं बताता हूँ सब कुछ। तो वीडियो को अच्छा से देखते रहो, अगर अभी भी देख रहे हो मतलब तुम सीरियस हो और अच्छा से जानना भी चाहते हो तो यार वीडियो को अच्छा से देखो, ज़्यादा लंबा वीडियो मैं नहीं बनाता हूँ, ठीक है। आपको अच्छा से इन्फॉर्मेशन मिल जाए इतने ही लंबा वीडियो रहेगा। तो चलो, सबसे पहला बात है कि ये किसको ज़रूरत है, जो फ्रीज कर चुके हैं फर्स्ट ऑफ ऑल, जो अभी राउंड वन में फ्रीज कर चुके हैं, और ये उनको भी ज़रूरत पड़ेगा जब लास्ट स्टेप, जब वो अपग्रेड करते जाएंगे करते जाएंगे करते जाएंगे, कभी ना कभी तो यार उनको कॉलेज मिलेगा जो उनको लेना है, तो उस समय काम आएगा। तो इसलिए वीडियो को सब देखें अच्छा से। चलो, अब यहाँ है आपका डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड, जो आपको जाना है लेकर, कहाँ जाना है, कॉलेज। किस कॉलेज में, जो आपको लास्ट फ्रीज या फिर लास्ट में मिलेगा। कब जाना है, कोशिश यही करना है हमें कि राउंड में जाना है। कौन राउंड में जाना है बाबू, किस राउंड में जाना है? फॉर एग्जाम्पल आपको राउंड वन में मिल चुका है, ठीक है, आपको राउंड वन में कॉलेज मिल चुका है। सो राउंड वन ख़त्म होने के पहले आपको कॉलेज चले जाना है। बोलेगा भैया लेट होगा तो कुछ प्रॉब्लम होगा क्या? नहीं, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। एक बच्चे ने, मैं मैं पर्सनली जानता हूँ, उसने एडमिशन करवा लिया, ठीक है। तो मैंने पूछा उसे कि क्या कोई टाइम लिमिट दे रहा है क्या, उन्होंने कोई टाइम लिमिट बताया था? नहीं, बोला नहीं भैया ऐसा कुछ नहीं है, मैं गया एडमिशन करवा लिया मैंने, ठीक है, मैंने सब लेकर गया। कुछ ही दिन बाद में जब मुझे अलॉट मिला भैया, तो उसके बाद मैंने दो तीन दिन बाद ही फ़ी पेमेंट कर, फ़ी पेमेंट तो उसने कर ही दिया, तो प्राइवेट मिला तो फोर्टी के उसने दे दिया। तो सारा डॉक्यूमेंट लेके वो गया, भैया बोला आराम से एडमिशन भी हो गया संग ही संग, एक ही दिन में हो गया, सब कुछ कंप्लीट हो गया। तो बोला कि वैसा कोई टेंशन की बात नहीं है, वहाँ पे किसी कुछ नहीं बोला जा रहा कि आपको इतना टाइम तक आना है। इसी यही बात है, अगर टाइम रिक्वायर्ड रहता तो wbjee इन्फॉर्म करता, बट ऐसा ना कोई ऑफिशियल पीडीएफ है ना कुछ है, तो आपको करवाना कब है, तो जितना जल्दी हो सके उतना अच्छा। आपका अलॉट मिल चुका तो जल्दी से जाओ। अब बोले कि भैया मैं बाहर रहता हूँ, कैसे जाऊँ, क्या करूँ? तो आपको क्या करना है, जिसको मिला है वो करेंगे कॉन्टैक्ट। किसको कॉन्टैक्ट करेंगे? कॉलेज को। किस कॉलेज को करेंगे? जो मिला है। कैसे करेंगे? वेबसाइट में देखो उनका, गूगल में अपना कॉलेज को सर्च मारो, उसका वेबसाइट मिलेगा, वेबसाइट में कॉन्टैक्ट होगा, कॉन्टैक्ट करो, कॉलेज में जाएगा या मेल करो, वो अपने आप बताएंगे कि आपको कब आना है, या आप ऑनलाइन कर सकते हो कि नहीं, क्योंकि इस बार कोरोना है, ट्रैवलिंग पर्पस में प्रॉब्लम है। जो इन स्टेट में है, जो स्टेट में खुद है वेस्ट बंगाल में, उनका तो प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, चलो वो तो चल जाएंगे आराम से। बट जो बाहर के हैं उनको प्रॉब्लम, जो उत्तर प्रदेश के हैं, तो कोई झारखंड के हैं, कोई उड़ीसा के हैं, कहीं और के, तो उनको प्रॉब्लम होगा, तो वो कॉन्टैक्ट करे कॉलेज से, ठीक है। सारा का वेबसाइट में जाना है, कुछ नहीं, गूगल में सर्च करना है, वेबसाइट मिल जाएगा। या तो आप जो भी आपका कॉलेज है, कॉलेज लिखो, स्लैश लिख के कॉन्टैक्ट लिखो, कॉलेज लिखना, कॉलेज लिखें, जैसे कि फॉर एग्जांपल जो भी आपका कॉलेज का नाम है, कॉलेज लिखें, स्लैश लिख के कॉन्टैक्ट लिखना, ठीक है। जैसे आप कॉन्टैक्ट लिखोगे, गूगल आपको कॉन्टैक्ट वाला पेज में डायरेक्ट लेके चल जाएगा। I hope clear होगा, नहीं तो आप डायरेक्टली भी आप वेबसाइट से जा सकते हो, और वेबसाइट में कॉन्टैक्ट मेल भी रहता है, मेल भी कर सकते हो, जैसा आपको ठीक लगे, ऐसा कोई टेंशन की बात नहीं।
तो आपको बता देंगे। प्रॉब्लम है थोड़ा सा गवर्नमेंट में। देखो गवर्नमेंट में क्या है कि किसी किसी गवर्नमेंट कॉलेज, सब में नहीं, जाए जैसे कि जे यू, जे यू में फॉर्म फिल करना पड़ता है एडमिशन के लिए, ठीक है। इनका एक फॉर्म होता है जो जे यू खुद अपने वेबसाइट में निकालता है, ठीक है, उसके पोर्टल में। उस फॉर्म को फिल करके साथ साथ जितना डॉक्यूमेंट मैं बताऊंगा सबको लेकर जाना पड़ता है, तब वो एडमिशन होता है। जो ये फॉर्म नहीं भरेगा उसका एडमिशन नहीं होता है। बट अभी जे यू ने कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया इसके रिगार्डिंग, उसका वेबसाइट में मैंने देखा ऐसा कुछ मिला नहीं, ठीक है। तो जो जिसको जिस बच्चे को जे you fix हो गया, फ्रीज हो गया, वो क्या करे, जे यू को भाई कॉन्टैक्ट करो, नंबर वहाँ पर बहुत सारा रहता है, कॉन्टैक्ट करो जल्दी से, वो बता देंगे कि आपको डायरेक्टली आना है, क्योंकि हो सकता है इस बार फॉर्म ना हो, आपको डायरेक्टली जाना पड़े, है ना। लेकिन जाना तो पड़ेगा, एडमिशन एक बार कराने के लिए आपको कॉलेज जाना ही पड़ेगा, ठीक है। भले ही आप जितना भी ऑनलाइन कर दो, है ना, आपको फिजिकली एक बार देना ही पड़ेगा, वहाँ पे सिग्नेचर करना पड़ता है, बहुत कुछ करना पड़ता है। तो वो सिग्नेचर तो आप नहीं कर सकते ना, ऑनलाइन कितना भेजोगे। और ऐसा कुछ अपडेट किसी के बारे में आया ही नहीं, कि इस कॉलेज ने निकाला ही नहीं कि ऑनलाइन मैं करवा रहा हूँ, सब कुछ ऑनलाइन हो रहा है इस कॉलेज में, तो इसीलिए आपको जाना तो पड़ेगा। अब चलिए बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेगा। तो ये डॉक्यूमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान से देखना सेफ्टी के लिए, नहीं तो फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। और मैं कुछ एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट भी बता दूंगा जो आप रख लेना, क्योंकि वापस आ नहीं सकते ना, अगर मान लो आपका डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है तो वापस तो आ नहीं सकते, प्रॉब्लम है अभी। देखो फर्स्ट सीट अलॉटमेंट लेटर, जो आपको फाइनल लेटर मिलेगा जो आप डाउनलोड किए हैं काउंसलिंग से, वो आपको लेके जाना है। क्लास टेन का मार्कशीट, ठीक है, क्लास टेन का एडमिट कार्ड, ये ऑप्शनल है लेकिन फिर भी लेकर जाना। बोलो क्यों? क्योंकि बाई चांस बर्थ वाला आपका प्रूफ मांगे, ठीक है, देखने के लिए, तो क्लास टेन एडमिट लग जाता है। फिर क्लास ट्वेल्व का मार्कशीट तो इंपॉर्टेंट है ही, ठीक है। डब्ल्यू बी जे ई का एडमिट एंड स्कोर कार्ड, ये सबसे इंपॉर्टेंट है बॉस, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बिना आपका प्रोसेस आगे नहीं बढ़ेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, रखना अपना पास। रिसिप्ट ऑफ फी पेमेंट, किसका रिसिप्ट, जो आपने फाइव के या फिर फोर्टी थाउजेंड जो दिया ऑनलाइन ही दिया, वो आपको एक रिसिप्ट मिला होगा, ठीक है, उसका स्क्रीनशॉट का प्रिंट आउट निकाल लो, ठीक है, या तो आप उसका पीडीएफ है तो अच्छी बात है, वो रख लो। एक ऑप्शनल और है TC and migration, transfer certificate and migration जो आपका ट्वेल्थ के स्कूल से मिला है, ठीक है, वो भी रख लेना। ये आपका प्राइवेट में ज़रूरत नहीं पड़ता है, ठीक है, मेरे हिसाब मैंने जो इतना एक्सपीरियंस किया प्राइवेट में ज़रूरत नहीं पड़ता है, हंड्रेड परसेंट ज़रूरत नहीं पड़ता है। गवर्नमेंट में लग सकता है, गवर्नमेंट कॉलेज में लग सकता है। माइग्रेशन अगर आप झारखंड से हो या बाहर से पढ़े हो तो बाई चांस, और या तो टीसी सर्टिफिकेट भी लग सकता है, बट ऐसा ये ऑप्शनल है, वैसे तो कहीं लगता नहीं, बट फिर भी सेफ्टी के लिए अगर आपके पास है तो आप लेकर चलो, नहीं है तो कोई टेंशन की बात नहीं, लेकिन है तो लेकर चलो। सिर्फ जेरोक्स ही रखना है, नहीं सॉरी ये तो ओरिजिनल लगेगा, बाकी सारा जेरोक्स रखना है। तो I hope documents क्या क्या चाहिए वो क्लियर हो चुका होगा। ये सारा डॉक्यूमेंट आपको लेकर इंपॉर्टेंट है, चलना है। प्लस यहाँ पे ये एक लिखा हुआ नहीं है जो है आपका फ़ोटो, ठीक है, एट नंबर आपका फ़ोटो। और ये फ़ोटो ज़रूरी नहीं कि जो आपने अपलोड किया वही लेकर चलना, अगर वो है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है, लेकिन एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक नहीं कम से कम सिक्स से सेवन कॉपी लेकर चलना बाई चांस, ठीक है। ज़्यादा कॉपी लगता है, बहुत जगह जाना पड़ता है, कार्ड वगैरह बनते हैं, बहुत कुछ है, तो आप लेकर चलना क्योंकि बहुत सारे कॉलेजेस में अभी से ही मांगा जा सकता है। तो आई होप सब क्लियर हो चुका होगा क्या क्या लेकर जाना है, कब जाना है, कैसे जाना है, है ना। तो जितना जल्दी हो सके यार कंफर्म करो, एडमिशन ख़त्म करो, अपना माथा का टेंशन दूर करो। तो आई होप वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना जो नया देख रहे हैं, ठीक है, याद से कर दो यार। आपको अभी आने वाले समय में कॉलेज से रिलेटेड इंटर्नशिप्स, ट्रेनिंग्स बहुत कोई में आपको इस चैनल पे हेल्प मिलेगा, ठीक है। ये चैनल आगे बहुत कुछ करने वाला है, तो कॉलेज लाइफ के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट होगा ही, जो आप अभी जाने वाले हो तो उसमें आपको हेल्प भी करेगा हर चीज़ में, चाहे वो असाइनमेंट्स, असाइनमेंट्स तो नहीं बोल सकता हूँ यार, लेकिन हाँ ट्रेनिंग हो गया, कहाँ कहाँ आपको कैसे क्या उसमें हेल्प हो सकता है, इंटर्नशिप का ऑफर्स मैं बता सकता हूँ, फिर आगे आपको पोस्ट पीजी अगर करना है तो गेट वगैरह के लिए भी मैं बताऊँगा। तो ये चैनल बहुत ही यूज़फुल होने वाला है, ठीक है। आपको कैसे आपको कॉलेज में आपको अपग्रेडेड रहना है, क्या करना है, सब कुछ पता चलेगा। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो, आपको फ्यूचर में भी बहुत हेल्प मिलेगा। सो आज के लिए इतना गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।